इसमक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीरे उस कार की तस्वीरे हैं जिसके शीशे पर गोली का निशान है रेंज रोवर कार है और फ्रंट पैसेंजर साइट पर पिलर के पास एक गोली का निशान है भी वहां लगी हुई है और तस्वीर आप देख रहे हैं अब सवाल है कि आखिर ये गाड़ी है किसकी और सवाल ये भी उठ रहा है कि आखिर कितनी कितने राउंड फाइरिंग की गए थी क्योंकि खबर अब तक ये कि चार से पांच राउंड फाइर किया गया है तो ये देखिए ये बाबा सिद्धी की ही कार बताई जा रही है और उनकी कार पर ये फाइर हुआ है तो एक गोली कार पर भी लगी है और बाबा सिद्धी को तीन गोलियां लगी जो अब तक जानकारी निकल कर सामने आई है रहुनक हमारे साथ लगातार बने हुए है रहुनक क्या अपडेट आपके पास अब बताना चाहता हूँ कि अबू आजमी थोड़ी देर पहले यहां पर इलावती अस्पाताल पहुंचे थे हमने उनसे भी बाचीत की दरसल उनकी तरफ से जो जानकारी दी गई कि एक घटना लगबक साड़े दो बजे की करीब हुई और जिस वक्त उन्हें अस्पताल लाया गया उसके पहले ही बाबा सिद्धी की डेथ हो गई थी इस तरह की जानकारी अबू आजबी की तरफ से दी जा रही है जो कि थोड़ी देर पहले मुक्के तोर पर परिवार ज परिता ऐसे जिन पर इस तरह की घटना हुई है और दोनों मामले में निताओं के वहां पर जो है वह मौत हो गई तो कुल मिलाकर अगर फिलहाल देख सकते कि उनके जो रिष्टेदार है नाते रिष्टेदार वह यहां पर पहुंच रहे हैं उनके करीबी जो लोग है वह य परिजे एस्पिताल में पोस्टम जो है वो कराय जाएगा और उसके बाद बाकी की जो प्रक्रिया है वो की जाएगी जी रौनक जो आप बता रहे थे कि सल्मान खान आ सकते हैं कुछ और सेल्विटीज आ सकते हैं उस तरह की कोई सुबुगा हट कोई गयम है गयमी जी रेके निशित तोर पर क्योंकि सल्मान खान के जो बाडी गार्ड्स है वो यहाँ पर पहुचे हुए थे तो यह कयाज जरूर लगाय जा रहा था कि सल्मान खान यहाँ पर कुछ देर बाद पहुचेंगे लेकिन फिलहाल इसकी कोई जानकारी अभी तक तो नहीं दी जा जानकारी लेने की कोशिश की कि जो एंगल सामने निकल कर आ रहा है कि लौरेंस बिश्णोई के लोग हो सकते क्योंकि बाबसिद्धी की के बहुत अच्छे संबंद सल्मान खान से रहे है और लगातार सोशल मीडिया पर वो वीडियो भी रह रहकर वाइरल होते रहता है जि यह वाकई में एंगल है क्योंकि जो हमें प्रार्थविक तोर पर जो मुंबई सूत्रों के हवाले से जानकारी मैंने थोड़ी देर पहले ही दर्शकों से जानकारी साजा की की जो सुपारी किलर वहां पर पहुचे हुए थे उनके पास केवल बाबा सिद्धी की का फोटो और जगा बताई गई थी कि इस जगे पर इतने बज़े बाबा सिद्धी की मिल सकते और उसी के बिना पर ये फारिंग की गई है इस तरह की प्रार्थविक जानकारी जो है मुंबई पुलिस के सूत्रों के हवाले से हमें मिल रही है जी बहुत ये जानकारी बहुत एहम है जो आप रौनक दे रहे हैं और देखें वो कार भी इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं रेंजरोर कार और इसके जो फ्रंट पैसेंजर साइड की विंट्शीर्ड है पिलर है वहाँ पर एक गंशोट है और हमने आपको कुछ देर पहले व सार जगे जांच एजिंसियों ने उसको एंसरकल किया था और अब ख़बर ये कि मुंबई क्राइम ब्रांच इस पूरे मामले को देख रही है हलाकि तीसरे आरोपी का अभी तक कोई अभी पता नहीं है मुंबई क्राइम ब्रांच उसे ढूनने की कोशिश कर रही है इदर म और इस विश्णोई एंगल से भी इन चीजों को देखा जा रहा है रानक मेडिकल बुल्टन के बारे में क्या जानकारी है किस वक्त आएगा क्योंकि ओफिशियल स्टेट्मेंट तो उसे ही माना जाएगा अब थोड़ी देर पहले जब अबू आसमी से बात हो रही थी उनका कहना है कि पंच नामे को लेकर और जो अस्पताल के कुछ कागजात बनाने होते हैं उसकी प्रोसीजर चल रही है और मुझे लगता उसके तुरंद बाद ही अस्पताल की तरफ से अधिकारी जो बुलेटिन है जिसका इंतजार कई लोग कर रहे है वो जानकारी जो है वो लोगों तक अस्पताल प्रसाशन साजा कर देगा लेकिन मैं आपको एक कल की बात बता अने वाले विधानसभा चुनाओं को लेकर पत्रकारों के पास क्या कुछ जानकारी है क्या सोच रहे है क्या कुछ महोल लग रहा है इसकी जानकारी उन्होंने मुझसे लेने की कोशिश कि और मैं बावा सित्थी की बिखान विधान सभा करता रहा हूँ ऐसे में जब वो विधायक थे उस दौरान से मैं बावा सिद्धी की के संपर्क में हमेशा से रहा पिछली बार वो आशीश शेलार से विधान सभा का चुनाव उनके सामने हार गए लेकिन इसके बावजूत इस इस राक्य के लोगों से उनका एक मामले में उनका नाम उचला उसके बाद से वो थोड़े से मीडिया से दूर रहने लगे दूरी बनाना उन्होंने पसंद किया लेकिन जिस वक्त मैं आपको बता दू कि जिशान सिद्धी की महाविकास आगाडी की सरकार में कोविड के वक्त में लोगों की मदद करने के ल अगर नहीं मिल रहा है किसी को अस्पताल में भरती कराने की बातों तो मैंने देखा है कि जब भी बाबा सिद्धी की को अगर फोन लगाया जाए कि बाबा इनको मदद करनी है तो बाबा एक फोन में लोगों की मदद करने के लिए तयार रहते थे तो बहुत ही मिलन सार इस